हेलो दोस्तों, मेरा नाम है NITIN CHAUHAN और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel NITIN CHAUHAN GD। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो सॉरी, क्योंकि काफ़ी दिनों बाद मैं ये वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ और ऑलमोस्ट आपके पेपर लगभग स्टार्ट होने वाले हैं। तो आप निश्चिंत रहिए, मैं आपको इसी तरह पेपर से पहले ही लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर दिखाऊंगा और अगर आप कमेंट करेंगे तो इनके सॉल्यूशंस भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। और अगर आपने प्रिपरेशन नहीं की है तो don't worry, मैं आपको बताऊंगा कि कम समय में कैसे पढ़ के आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, मतलब seventy, sixty to seventy percent marks बड़े आराम से ला सकते हैं। तो पूरी वीडियो में बने रहिएगा। आज बताता हूँ कि पेपर कैसा आता है। तो मैं आपको BAG यानी कि BA जनरल फर्स्ट ईयर का जो क्वेश्चन पेपर्स हैं वो सारे लेके आया हूँ, जिसमें हमारा ये क्वेश्चन पेपर है BEGAE 182 और ये हमारा जो सब्जेक्ट है वो है इंग्लिश कम्युनिकेशन। ये पेपर अभी रिसेंटली जून 2022 में हुए थे, मैं उनका PREVIOUS YEAR QUESTION PAPER लेके आया हूँ। तो चलिए देखते हैं कि पेपर कैसा होता है। देखो, इसमें जो टाइम रहता है वो हमें 2 घंटे मिलता है और मैक्सिमम मार्क्स होते हैं 50, क्योंकि ये हमारा कंपलसरी सब्जेक्ट होता है। इसमें 2 टाइप के सब्जेक्ट होते हैं, कंपलसरी और इलेक्टिव। ये हमारा कंपलसरी सब्जेक्ट है और फिफ्टीन मार्क्स, अ, 50 मार्क्स का है और इसमें हम पासिंग मार्क्स 18 होते हैं। तो not all questions are compulsory, तो इसमें सारे क्वेश्चंस आपको कंपलसरी करने होते हैं। तो देखते हैं, पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आता है, answer any 4 of the following question in about 100 words each. इसमें क्या करना है आपको कि यहाँ पर हमें 5 या 6 क्वेश्चंस दिए हैं, इनमें से हमें कोई 4 अटेम्प्ट करने हैं और वो भी कितने 100 वर्ड्स में, और पर हर एक क्वेश्चन 5 नंबर का है। तो 100 वर्ड्स बोले तो आपको वहाँ जो कॉपी मिलेगी वो 26 पेज की होती है, तो ऑलमोस्ट आपको 15 से 16 पेज लिखने हैं 50 टू 60 70 मार्क्स पाने के लिए। तो 1 से 1.5 पेज आप लिख सकते हैं एक क्वेश्चन के लिए। तो पहला क्वेश्चन क्या है, what are the characteristics of a conversation, briefly explain it basic conventions. ये पहला क्वेश्चन है। तो चलिए आगे क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अब ये सेकंड क्वेश्चन आता है, reading involves complex cognitive skills, explain this statement with suitable examples. Third question की ओर आते हैं, what is the difference between reading for literal meaning and imperative readings. Fourth question, write a short note on the meeting etiquette to be followed while attending a meeting.
फिफ्थ है what are homophones, homophones and homophone, give example of both. Six question है how can visual aids be used to make a presentation more effective and interesting. तो ये हमें छह क्वेश्चंस दिए हैं, इनमें से जो भी आपको चार कोई भी अच्छे लगते हैं तो वो आपको अटेम्प्ट कर देने हैं। देन आ जाते हैं सेकंड क्वेश्चन पे, सॉरी सेकंड क्वेश्चन पे, write a formal letter to a head of publishing house in your town applying for the post of assistant editor in the publishing house. तो सेकंड आपको ये 10 नंबर में क्वेश्चन लिखना है, तो आपको कोशिश करनी है कम से कम 2 पेज का हो या 2 से 2.5 पेज का। थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं, a group of 5 students have been given the topics. तो यहाँ पर आपको ये टॉपिक दिए हुए हैं, इस पे आपको लिखना है। Online learning in India schools advantages and disadvantages, इस पे आपको लिखना है। Write out a group discussion on this topic, इस टॉपिक पे आपको डिस्कस कर, करना है या एक ऐसे लिखना है। अब नेक्स्ट आते हैं, explain the suitable examples the psychophysiological barriers of to communication. ये 10 नंबर का है, अगर आपको ये नहीं आता हो तो और में एक और ऑप्शन है, describe the basic forms of discourse giving suitable example. इन दोनों में से जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये एंड होता है, इसके आगे नहीं दिया है। इसमें 4 क्वेश्चंस पूछे थे जिसमें से आपको 4 के चारों कंपलसरी थे। तो दोस्तों आज मैं आपको बताता हूँ, अगर आप ने अभी तक इसकी प्रिपरेशन नहीं की है और आपको नहीं पता है क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आप मेरी इस वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं इसे विद सॉल्यूशन लेके आऊँगा और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट हैं वो भी आपके लिए लेके आऊँगा। और अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो आप निश्चिंत रहिए, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होने तक मैं आपको सारे प्रीवियस ईयर क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए, असाइनमेंट कैसे प्रिपेयर करने चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सॉरी मेरे वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हो सके तो इस वीडियो को शेयर करें ताकि मेरे छोटे भाई बहन जो ignou से पढ़ रहे हैं उनकी इस वीडियो से हेल्प हो सके। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।